नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं अपना बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष ज़रा हट के। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. मंगल का महापरिवर्तन, मंगल वृषभ राशि से हट करके मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे 14 अप्रैल 2021 को रात एक बजकर इकतालीस मिनट पर, मतलब भोर हो गया है, 12 बजे के बाद 14 लग गया। मिथुन राशि मंगल का प्रवेश अपने से मेष से तीसरे में आएंगे और वृश्चिक से अष्टम में आएंगे। ये दोनों भाव मंगल की अपने घर से शुभ नहीं है, तो मंगल यहां पर पीड़ित अवस्था में रहेंगे। ये मान करके चलें आप कि मंगल यहां पीड़ित रहेंगे, बहुत अच्छी पोजीशन पर नहीं रहेंगे। अब मेष से लेकर मीन तक इनका इंपैक्ट क्या पड़ेगा, आइए अब इस पर हम नजर डालते हैं। समय नहीं गंवाएंगे, सीधे सीधे सुनिए। आप लोग इसे अपनी चंद्र राशि अर्थात मीन, अ, मून साइन जिसे कहते हैं इंग्लिश में, प्लस लग्न राशि, अगर आपको पता है कि आपका लग्न क्या है तो उससे भी जरूर सुनिएगा, दोनों टैली करिएगा। राशि भी सुन लीजिए, मून साइन भी सुन लीजिए और लग्न भी सुन लीजिए, दोनों टैली करेगा। मंगल मिथुन राशि में जो रहेंगे 2 जून 2021 तक रहेंगे। 2 जून 2021 तक सुबह 6 बजे कर, अ, सात बजकर सत्रह मिनट तक रहेंगे। तो चलिए बताते हैं मेष वालों के ऊपर मंगल का यह प्रभाव क्या गुल खिलाएगा। अगर आपकी राशि मेष है तो आपके अपने स्वामी हैं, तीसरे में आए और, अ, वृश्चिक से अष्टम में आए। अब देखिए तीसरे भाव में आना सिर्फ और सिर्फ एक काम करेंगे, जबरदस्त मेहनत करवाएंगे, उठा पटक खूब करेंगे, उथल पुथल, भाइयों से विवाद, मित्रों से विवाद, लड़ाई झगड़ा, कोर्ट कचहरी खूब पैदा करेंगे। बच्चों के लिए चोट चपेट की संभावना जिसमें ब्लीडिंग ज्यादा होगी। तृतीय भाव में मेष वाले, स्कूटी चलाता है बच्चा, मेष राशि का है, मेष लग्न का है, रोक दीजिएगा 2 जून तक। बिटिया स्कूटी चलाती है, बोल दीजिए स्पीड से चले, बिल्कुल नहीं, हेलमेट लगाए, मतलब ये प्रिकॉशंस हैं भाई। बताने का उद्देश्य यही तो है कि आप संभालिए ना अपने आप को, क्या दिक्कत है।
एक्स्ट्रा प्रिकॉशन लीजिए। गपियाने से अच्छा है बच्चे को ट्यूशन आप पहुंचा दीजिए, उसको स्कूटी, स्कूटी देने की क्या आवश्यकता है, आप पहुंचा दीजिए ना, गप्पे तो मारना है। माता पिता आज की तारीख में, आज की तारीख में माता पिता सबसे बड़े अपराधी हैं बच्चों के, सिद्ध कर दूंगा किसी दिन, सिद्ध कर दूंगा। वृषभ राशि सेकेंड हाउस में आए, वाणी एग्रेसिव हो जाएगी, पति पत्नी के बीच वैमनस्य आएगा, पैसा खर्च होगा, कुटुंब में परिवार में किसी का देहावसान हो सकता है, कोई बुजुर्ग है सिक्सटी सेवेंटी एट्टी प्लस है, मकान संबंधी विवाद हो सकता है, चोट चपेट की संभावना है, पैसा चोरी होने की संभावना है, घर में अग्निकांड हो सकता है, सावधान रहे। मिथुन राशि आपकी ही राशि पर है, क्रोध बढ़ेगा, एग्रेशन बढ़ेगा, झगड़ा लड़ाई की स्थिति आ सकती है, माता के स्वास्थ्य की चिंता, वाहन से चोट एक्सीडेंट की संभावना, चतुर्थ दृष्टि से चौथे भाव को देख रहे हैं कन्या राशि को, पत्नी के साथ वैचारिक मतभेद, अष्टम भाव को देख रहे हैं, पेशाब में जलन, पेट की दिक्कत, आंखों की समस्या। कर्क राशि बारहवें में आए हैं, लीवर की दिक्कत दे सकते हैं, संबंधों में बिगाड़ हो सकता है, पेट की समस्या हो सकती है, कोई आपको चीट कर सकता है, लड़ाई झगड़े की संभावना। मंगल, मंगल किन किन चीजों के कारक होते हैं? मंगल लड़ाई झगड़े के कारक हैं, कोर्ट कचहरी के कारक हैं, ब्लड के कारक हैं, झगड़े के कारक हैं, एग्रेशन के कारक हैं, सेनापति हैं। तो जो है मंगल के पास वही देंगे, जहां बैठेंगे उसके अनुसार देंगे। बहुत सीधा सीधा समझने की बात है। सिंह राशि आपके तो योग कारक होते हैं और आपकी कुंडली में लाभ स्थान पर आएंगे, लिहाजा आपके लिए धन की स्थिति अच्छी करेंगे, शुभ बनाएंगे, पैसे जो फंसे हैं वो बाहर आ जाएंगे और रुके धन से बाहर आप आ जाएंगे, बहुत मजबूती आएगी। सिंह वालों के लिए बहुत पॉजिटिव है ये परिवर्तन, मजबूत होकर के आप आगे बढ़ रहे हैं। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए दसम स्थान पर उपस्थिति मंगल की, लड़ाई झगड़े से थोड़ा सा बचने की आवश्यकता है। काम चलता रहेगा, टेंथ हाउस कर्म क्षेत्र है, लिहाजा आपके काम में कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन चार छह लोग उंगली करने वाले आपके जरूर आ जाएंगे। तुला राशि, तुला राशि के भाग्य स्थान पर आएंगे, सेकेंड हाउस के स्वामी होकर के इंट्यूशन पावर स्ट्रांग होगा, वाणी आपकी सच होने लगेगी, जिसको जो बोल देंगे आप सच हो जाएगा। तुला राशि ये मजबूती आएगी। द्वितीय और नवम का संबंध बन जाएगा यहाँ पर। यात्रा लाभदायक होगी, धार्मिक यात्राओं की संभावनाएं बनती हैं। 2 जून तक है धार्मिक यात्राएं। तुला राशि, तुला लग्न, आ जाइए, बद्रीनाथ केदारनाथ चलते हैं साथ में।
बहुत अच्छा रहेगा ये, बहुत शुभ रहेगा ये। और वृश्चिक राशि अष्टम भाव में आए हैं। अष्टम में आकर के ये थोड़ा सा एग्रेशन, सेक्सुअल डिजायर्स को बढ़ा देंगे, ये वहाँ पर प्रबलता लाएंगे। बैक की प्रॉब्लम देंगे, पेट डाइजेशन, कुछ पाइल्स जैसे बवासीर वगैरह की बीमारी दे सकते हैं। अष्टम भाव में अग्नि तत्व का कारक होकर के आना इनका बहुत शुभ नहीं होगा, लेकिन फिर भी संभाल सकते हैं तो संभल जाएंगे आप। धनु राशि सप्तम भाव में आ गए हैं। पति पत्नी के बीच वैमनस्य बढ़ जाएगा, किसी न किसी बाहरी तत्व का हस्तक्षेप बढ़ेगा, गुस्सा बढ़ेगा। लग्न को देख रहे हैं, अग्नि तत्व को देख रहे हैं, धनु राशि को देख रहे हैं, गुस्सा बढ़ेगा। जहां पर मुस्कुरा के काम करना था वहां पर हाथ उठा देंगे आप, लड़ाई झगड़ा बढ़ जाएगा। द्वितीय भाव पर देख रहे हैं, वाणी से गाली बहुत निकलेगा। धनु राशि धनु लग्न, गालियां बहुत निकलेगा, सावधान रहिएगा। मकर राशि, मकर राशि वालों के छठे भाव में आएंगे। गजब है, जबरदस्त है, बेहतरीन है, शुभ है। लड़ाई झगड़े में जीत जाएंगे आप, गुप्त दुश्मनों पर बिल्कुल हावी रहेंगे, कोई आपका बाल बांका नहीं कर सकता। पैसा खूब आएगा आपके पास, कोई चिंता की बात नहीं, कोई तनाव नहीं आएगा, परेशानियों से एकदम से बाहर निकल आएंगे आप, कुछ बहुत बेहतर करेंगे। <coughs> रुके धन की प्राप्ति होगी, दुश्मन हताश हो जाएगा, निराश हो जाएगा, प्रधानी लड़ रहे होंगे, जीत जाएंगे। ये सब मंगल करेगा। कुंभ राशि पंचम भाव में है। लव अफेयर ब्रेकअप 110% कुंभ वालों का ब्रेकअप मंगल करवा के मानेंगे। खाली रहना होगा, सिंगल रहना होगा कुछ दिन के लिए। बड़ी परेशानियां जो थी वो तो दूर हो जाएंगी, लेकिन छोटी छोटी परेशानियां आ सकती हैं। हाँ, कुंभ राशि कुंभ लग्न वालों के बच्चों से संबंधित कुछ दिक्कत बढ़ सकती है। बच्चों के ऊपर चोट चपेट, बच्चों का हाथ पैर टूटना, ये सब संभावनाएं बनती हैं पंचम में मंगल के आने से। और मीन राशि आपके चतुर्थ भाव में आए हैं, मकान भवन का सुख देंगे, माता के स्वास्थ्य की चिंता सताएगी, प्रसिद्धि थोड़ी सी प्रभावित होगी, कोई आप पर आरोप प्रत्यारोप लग सकता है। जमीन जायदाद 100% खरीदेंगे, द्वितीयेश होकर के चतुर्थ में आना ये शुभ है अचल संपत्ति चल संपत्ति के लिए। तो मीन वालों के लिए बहुत अच्छा है, कुंभ वालों के लिए, मकर वालों के लिए बहुत अच्छा है और सिंह वालों के लिए अच्छा है। ये तीन वालों के लिए बहुत अच्छे हैं। बाकी में उठापटक है तो देखा जाएगा। उपाय के तौर पर उल्टे हाथ से छोटा सा ईंट का टुकड़ा ईंट का टुकड़ा उल्टे हाथ से हल्का सा ऐसे पत्थर पर रगड़ कर पानी डालकर दो बूंद, और इस उंगली से बाएं हाथ की उल्टे हाथ की इंडेक्स से टीका लगाइएगा डेली 2 जून तक, 14 अप्रैल से 2 जून तक लगातार। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत के लिए। पत्थर सत्यानाश करते हैं, नो पत्थर और no non veg, even egg भी नहीं। याद रखिएगा दो बातें अगर आप अपना लेते हैं तो आपका बाल बांका नहीं होगा। मजबूत रहिए, मुलाकात करिए 25-26 अप्रैल लखनऊ, 27-28 अप्रैल पटना। नमस्कार।